हेलो दोस्तों, मैं आज आप लोगों के सामने एक नई वीडियो लेके आई हूँ। बहुत सारी महिलाएँ और लड़कियाँ मुझे कमेंट करते हैं कि आप बालों में कौन सी मेहंदी लगाते हैं और किस तरीके से लगाते हैं, तो उसका तरीका बताइए। तो आज मैं आप लोगों के सामने लेके आई हूँ ये नेहा मेहंदी। वैसे मैं दूसरी मेहंदी लगाती हूँ बालों में, बट उसमें केमिकल बहुत ज़्यादा होता है, तो इस बार मैं ये मेहंदी लेके आई हूँ। ये मेहंदी मैं करीबन पाँच छः साल पहले मैं ये वाली मेहंदी लगाती थी अपने बालों में। उसके बाद मैंने छोड़ दिया था बीच में लगाना, मैं दूसरी लगा रही थी, बट इस बार दोबारा से मैं यही मेहंदी लेके आई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपको एक बर्तन में चाय पत्ती का पानी बॉईल करने के लिए रखना है। मैंने इसमें चार पत्ती चार चम्मच चाय पत्ती डाली है और आधा चम्मच कलौंजी, आधा चम्मच मेथी और एक कड़ी पत्ते की लीफ डाली है पूरी। चार आइटम मैंने इसमें डाले हैं। आप चाहें तो सिर्फ चाय पत्ती का पानी भी डाल सकते हैं, बाकी चीज़ें जो हैं नेचुरल चीज़ें हैं, अगर कुछ फ़ायदा नहीं होगा तो साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होगा। और मैंने इसमें दो ढाई गिलास पानी मैंने इसमें रखा है इसको उबालने के लिए। आप अपने बालों के अकॉर्डिंग जो है पानी रख सकते हैं, आपकी बालों की लेंथ कितनी है, एक गिलास पानी में मेहंदी भीग जाती है तो ठीक है, जितनी मेहंदी भिगानी है उसके अकॉर्डिंग आप पानी रखिए। मेरे बाल थोड़े से लंबे हैं बट पतले भी हैं, तो मैंने उसके अकॉर्डिंग पानी रखा है। इसको मैं करीबन पाँच दस मिनट तक उबालूंगी और ऐसे ऐसे बीच बीच में चम्मच से मैं इसको हिलाते रहूँगी, वरना उबाल आके पानी गिर जाएगा। नॉर्मल जैसे हम चाय का जो पानी है वो उबालते हैं वैसे ही इसको उबालना है और बीच बीच में चलाते रहना है। अगर आपके पास मैंने बोला कलौंजी और मेथी नहीं है तो ये कोई ज़रूरी नहीं है, आप सिर्फ और सिर्फ चाय पत्ती का पानी भी बना सकते हैं। मैंने सुना है कि ये सारी चीज़ें मिलाने से बालों की ग्रोथ बहुत अच्छी होती है, मजबूती अच्छी होती है, तो मैं ये सब लगाती हूँ। हाँ, और मैंने ज़्यादातर ये लगाया नहीं है, अभी मैंने कम ही बार इसको लगाया है अपने बालों में, तो मुझे अभी तक कुछ फ़र्क तो दिखा नहीं। मैं आपसे झूठ नहीं बोलना चाहती हूँ, बट ये नेचुरल चीज़ें हैं, इनके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं, मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है। तो ये देखिए मेरा पानी पक्के ऐसा हो गया है, सारी चीज़ें इसमें मिल गई है, ये इतना कम हो गया है। अब मैं क्या करूँगी, गैस को कर दूँगी बंद। उसके बाद मैं पानी ठंडा होने लूँगी, फिर मैं ये मेहंदी जो है उसके बाद ही मैं घोलूँगी। पानी को आपको गुनगुना करना है, बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं, बहुत गर्म भी नहीं। फिर इसमें मैंने डाला है एक पैकेट कॉफ़ी, ये भी आप आपकी मर्जी, आप डालो चाहे मत डालो, बाल इससे ज़्यादा काले होते हैं। और ये मेहंदी का पैकेट है, आपको जितना चाहे, जितनी आपके बालों में मेहंदी लगती है तो उतनी भिगाना। मैंने आधे से ज़्यादा पैकेट भिगाया है और इस पानी को हल्का हल्का इसमें डाल के आपको घोलते रहना है। बहुत ज़्यादा गीली मेहंदी आपको नहीं बनानी है, गीली मेहंदी बालों से बगने लग जाती है। आप चाहे तो पानी को छान लें, चाहे तो ऐसे ही मिला लें, क्योंकि सारा सामान इसमें नीचे बैठ जाता है, तो मैं ऐसे ही मिलाती हूँ। और इसको अच्छे से आपको घोलना है जब तक इसमें जो गुठलियाँ हैं ये ना बने। गर्म पानी में हम मेहंदी इसलिए नहीं भिगाते हैं क्योंकि इसमें जो है मेहंदी की गुठलियाँ बन जाती हैं। देखिए मैंने सारा पानी मिला दिया है मेरा, उसमें थोड़ा सा आधा ग्लास पानी या एक कप पानी बचा होगा, जो मैंने बाद में थोड़ा सा और मिलाया था। ज़्यादा गाढ़ा नहीं बनाया था। ज़्यादा गाढ़ा मेहंदी बालों में लगती भी नहीं है और ज़्यादा पतली मेहंदी लगाएँगे तो वो भीग जाएगी। और इसके साथ अगर आप दही मिलाना चाहें तो आप उसी टाइम मिला सकते हैं। और लगाते टाइम जो लोग अंडा खाते हैं, अंडा यूज़ करते हैं, एक अंडा उसी टाइम पे आपको मिक्स करना है जिस टाइम आपको बालों में मेहंदी लगानी है। मैंने इसे करीबन डेढ़ घंटे तक भिगाया था। अगर आप रात में मेहंदी भिगाते हैं सुबह लगाने के लिए तो उस टाइम पे आप दही मत मिलाइए, जिस टाइम पे लगाएँगे उसी टाइम पे मिलाइए। और अगर आप दोपहर में मेहंदी लगाते हैं तो आप दही उसी टाइम मिला के एक डेढ़ घंटे के लिए छोड़ दें, फिर बालों में लगाएँ। दही से बाल जो होते हैं अच्छे होते हैं, हेल्दी होते हैं और अंडे से भी शाइन करते हैं बाल। उसके बाद आप एक कोई पुराना टॉप पहन लीजिए। मैंने पुराना टॉप पहना है, ये मैं मेहंदी लगाते समय यूज़ करती हूँ। और अपने बालों को अच्छे से कॉम करके हाथों में ग्लव्स पहन लीजिए और एक पुराना कपड़ा अपने ऊपर डाल लीजिए ताकि मेहंदी आपके कपड़ों के ऊपर बिल्कुल भी ना करे, गिरे। और मैं एक अलग तरीका बता रही हूँ मेहंदी लगाने का, ऐसे साइड साइड से मांग निकाल के आपको बालों में लगाना है। मेरे इसी साइड के बाल आगे आगे के बाल पाँच छः बाल सफ़ेद हैं, इसलिए मैं इधर ज़्यादा लगाती हूँ। मेहंदी लगाने के दो तीन तरीके हैं, आप चाहें तो पीछे से बीच में से बाल उठा के जूड़ा बनाते हुए लगा सकते हैं। मैं भी अभी इन सारे बालों का जूड़ा ही बनाऊंगी, बट एक तरीका मेरा ये भी है, मैं इस तरीके से भी लगाती हूँ। ये मुझे बहुत ज़्यादा ईजी लगता है। और मेरी एक आदत है हमेशा अगर मैं मेहंदी भिगाती हूँ तो बहुत ज़्यादा भिगाती हूँ, मैं थोड़ा थोड़ा मेहंदी नहीं भिगाती हूँ। देखो जब बालों में मेहंदी लगानी है और उसको इतनी देर तक सर में रखना है, इतनी परेशानी उठानी है, तो मेहंदी ज़्यादा ज़्यादा भर भर के लगाएं बालों में ताकि बाल भी अच्छे हों। और इसको लगाने में करीबन मुझे ज़्यादा टाइम नहीं लगा था, मुझे पाँच से दस मिनट लगे थे। अदरवाइज़ मेहंदी लगाने में बहुत ज़्यादा टाइम जाता है। बट मैंने यही वाला तरीका आप लोगों को दिखाया जो नए नए लोग हैं जिनको मेहंदी लगाना नहीं आता है, ताकि वो ईज़िली तरीके से मेहंदी अपने बालों में लगा सके। तो देखिए मैं सारे बालों में ऐसे लगा रही हूँ, आगे आगे के साइड साइड से मांग निकालते निकालते। और ज़रूर एक कपड़ा तो ज़रूर अपने ऊपर रखें क्योंकि मेहंदी गिर जाती है हाथों में भी। इतना करने के बाद भी मेरे बहुत ज़्यादा मेहंदी जो थी गिर गई थी हाथों में, नीचे पैरों के पास बहुत ज़्यादा, क्योंकि मैं वीडियो बना रही थी तो अच्छे से नहीं लगा पा रही थी। मैंने फ़र्स्ट टाइम वीडियो बनाया था। और देखिए माथे में अगर मेहंदी लग गई है या आपके फेस में गिर गई है तो जब मेहंदी कंप्लीट आपके बालों में लग जाए तो उसके बाद आप उसको पोंछ सकते हैं, उसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है कि आपके फेस में कलर लग जाएगा या ये चीज़ें हो जाएंगी, ऐसा कुछ भी नहीं होता है, वो ईजिली तरीके से छूट जाती है। देखिए अब मैंने सारे बालों में आगे के लगा दी है। अब मैं सारे बालों को पकड़ के पीछे को जूड़ा बनाऊंगी। मैंने मेहंदी लगाने समय कॉम नहीं करा बालों में तो मेरे बाल बहुत उलझ रहे हैं, इसलिए आप लोगों को बता रही हूँ कि आप लोग कंघी ज़रूर कर लेना अपने बालों में। अब ये सारे बालों को मैं क्या करूँगी, इनमें भी मेहंदी पीछे से देखिए मैं मेहंदी लगा रही हूँ जड़ों में, और सारे बाल ये आगे करके इसमें भी मेहंदी लगा रही हूँ। चाहे तो आप इसमें ना भी लगाएं, मुझे तो बस वाइट बालों को कवर करना होता है, आगे के जो बाल है उसमें लगाती हूँ, बट मैंने मेहंदी बहुत भिगाई है तो आज मैं पूरे बालों में लगा के आप लोगों को दिखा रही हूँ। जिस तरीके से आप लोग बालों में तेल लगाते हैं ना, बस उसी तरीके से आपको मेहंदी को लगाना है और ईजिली तरीके से लग जाती है। जूड़ा बना लेना है आपको, आसानी से जूड़ा बन जाएगा। मेरे जो थे सूखे बाल थे बहुत ज़्यादा, तो थोड़ा सा चिपक रहे थे, इसमें थोड़ा दिक्कत हो रही थी।
बट इजी तरीके से मैंने बना लिया था जूड़ा। आप चाहे तो जूड़ा ऐसे ही बना के चिपका लें या आप चाहे तो इसमें आप क्लेचर भी लगा सकते हैं, बट ये ऐसे ही बन जाता है क्योंकि मेहंदी गीली होती है तो वैसी बाल बन जाते हैं, जूड़ा बन जाता है। और मैंने बताया कि मेहंदी ज़्यादा गीली ना करें, गर्मियों के टाइम में मेहंदी जो होती है बगने लग जाती है, तो आप दिन भर जहाँ भी बैठोगे आप मेहंदी गिरती रहेगी। तो ये देखिए मैंने जूड़ा बना दिया, इसके ऊपर भी मैं थोड़ा सा मेहंदी लेके लगाऊंगी और आगे के बालों में मैं ज़्यादा लगा रही हूँ क्योंकि मेरे आगे के बाल सफ़ेद हैं, मैंने आप लोगों को बताया था यहाँ पर के चार पांच बाल सफ़ेद हैं, तो पूरा अच्छे से मैं इसको कवर कर लेती हूँ। इसको टचअप कहिए या कवर करना कहिए, आगे आगे मैं पूरा भर भर के लगाती हूँ क्योंकि पीछे के जो बाल हैं उनकी मुझे कोई टेंशन नहीं है। फिर थोड़ा सा मेहंदी लेके जूड़े के ऊपर आप लोगों को ऐसे लगाना है ताकि मेहंदी जो है अंदर तक बालों में घुस जाए। पीछे के बाल को आपको दो पार्टीशन करने हैं और एक साइड के भी फिर दो दो पार्टीशन करने हैं और नॉर्मल जैसे आपने मेहंदी लगाई जड़ों से लगाते हुए नीचे लेके आइए जैसे आप बालों में तेल लगाते हैं। फिर इसको बनाते बनाते इसी तरीके से नीचे भी लगाना है, जितना ज़्यादा आप लगाना चाहें, मैंने तो बहुत भर भर के मेहंदी लगाई है। उसके बाद इसको भी आपको क्या करना है कि ऊपर बालों में जूड़े के साथ ही पहले इस साइड से लपेटना है और दूसरे वाले बाल को दूसरे साइड से, ताकि दोनों तरीके से दोनों तरफ से बालों की जो है जूड़ा की टाइटनेस जो है वो बनी रहे। एक ही साइड से आप बाल लगाएंगे तो बालों का जूड़ा जो है एक तरफ लटक जाएगा आपका, इसलिए पहले इस तरफ से लपेटना है फिर उस तरफ से। देखिए मैंने कितनी ईजी तरीके से फटाफट लगा के मैंने जूड़ा भी लगा दिया, ऊपर से और मेहंदी लगा दी। सेम चीज़ आपको इस तरफ भी करनी है, इधर भी आपको ऐसे ही करना है कि आधे बालों में पहले लगा के जूड़ा इधर से घुमाना है बालों को, फिर बालों को दूसरी, पहले राइट साइड से फिर लेफ्ट साइड से, या पहले लेफ्ट से फिर राइट से, आप किधर भी साइड से कर सकते हैं जहाँ से आपको कंफर्टेबल हो। और ये मेहंदी लगाने के चक्कर में मेरे हाथों में कानों में बहुत मेहंदी लग गई थी, बट ईजिली ये मेहंदी जो है छूट गई थी, ऐसे कोई दिक्कत नहीं हुई थी मुझे कि ना छूटे, मेरे नाक में भी मेहंदी लग गई थी। <laughs> तो बस इसी तरीके से पूरे बालों में आपको मेहंदी लगानी है। और देखिए मेरी सारी मेहंदी जो थी बालों में जो जितनी मैंने भिगाई थी सब लग चुकी थी, मेरी मेहंदी बिल्कुल भी नहीं बची थी। और ये इस तरीके से देखिए मैंने पहले उधर से लगाया और अभी मैंने जूड़ा इस तरफ से लगाया। तो देखिए मेरी पूरी कढ़ाई खाली हो गई थी। और ये मैंने पीछे के बालों में भी जो है मैंने ऐसी मेहंदी उठा के जैसे आगे लगाया था वैसे ही मैंने पीछे भी लगाया, मुझे दिख नहीं रहा था, मैं बस फटाफट घिसे जा रही थी। और लोहे की कढ़ाई में ही आप लोगों को मेहंदी भिगानी है, किसी प्लास्टिक के बर्तन में आप लोग मेहंदी मत भिगाना वरना उसमें बहुत सारा कलर लग जाएगा। लोहे की कढ़ाई में मेहंदी भिगाएंगे तो लोहे की कढ़ाई का जो कालापन होता है वो भी और ज़्यादा उसमें मिक्स हो जाता है। और स्टील के बर्तन में ही, स्टील के डाड़ू से ही उसको आप भिगाना और स्टील की थाली से ढक के रख देना। उसके बाद देखिए मैंने सारी मेहंदी जो है छुटा दी थी अपनी। इसके बाद मैं नहाऊंगी ढाई घंटे के बाद।
तो जी हेयर वॉश मैंने अभी कर लिया है। मैंने अभी टाइम कितना हो रहा है मैं आप लोगों को बताती हूँ। टाइम हो रहा है करीबन सवा छः सवा छः बजे ही मैंने सर धो लिया क्योंकि मुझे ना बहुत भारी भारी सा लग रहा था सर में, इसलिए मैंने पहले ही धो लिया। आप चाहें तो दो घंटे में भी धो सकते हैं, ढाई घंटे में भी, तीन घंटे में भी, तो जैसे आपकी मर्जी है। अब बल जब बाल सूखेंगे तब मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। देखो थोड़ा सा हाथ में लगा था मेहंदी, तो हाथ में तो कलर आ ही रखा है, तो बालों में भी आया होगा। तो जब बाल सूख जाएंगे तब मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कलर कैसा है।
तो दोस्तों मेरे बाल सूख चुके हैं, आप लोगों को दिख रहे होंगे। ये देखिए सारे बाल अच्छे से सूख गए हैं और मेरे बालों में कलर भी यहाँ पर से आप लोगों को दिख रहा होगा, मेहंदी दिख रही है नहीं दिख रही है, बट मेहंदी बहुत अच्छे से लगी है, मैंने चेक कर लिया था। ये देखिए अब मैं कल क्या करूँगी, बालों में ऑयल लगाऊंगी दो तीन घंटे, बहुत ज़्यादा ज़्यादा ऑयल लगाऊंगी, उसके बाद जो है मैं शैम्पू से हेयर वॉश करूँगी। तो आप लोग भी अगर लगाना चाहें मेहंदी इसी तरीके से जो मेरा तरीका है तो आप लोग लगा सकते हैं। मैंने बताया सबका अपना अपना तरीका होता है, तो मेरा ये वाला, मेरे दो तीन तरीके हैं और भी है, मैं दूसरे तरीके से लगाती हूँ, बट ये वाला मुझे बेस्ट लगता है, इसलिए मैंने आप लोगों को यही वाला बताया और बहुत अच्छा कलर आया है। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं जल्दी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।